नमस्कार में प्रियरेंजन और आप देख रहे हैं ट्रेडर जिम आज की इस अपिसोड में आड़ानी समू के आड़ानी ग्रीन, ट्रांसमीशन और टोटल गैस इस्टॉक को डिसकस करेंगे यहां देखेंगे तो अडानी ग्रीन तो 2% जबकि टोटल गैस और ट्रांसमिसन दोनों 5% की गिराबट पे दिख रही है यह गिराबट के कारण आगे के लेविल्स को समझे इससे पहले आई होब कि आपने प्रेमियम टेलिग्राम जोइन कर लिया है जो की बिल्कुल फ्री है एक उरेसी आपको 95% मिल जाएगी अगर आपको हमारे साथ ट्रेट करना हो तो डिस्किप्शन के लिंक से एकाउंट आपन कर लेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन ओन करके दोस्तों में सेयर कर लें यहां देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो एक अच्छी कबर ही रही है पांच गंटा पहले का खबर है कि अडानी ग्रूप गेट्स बैकिंग फ्रॉम थ्री जैपैनीज बैंक यह तो पोजेटिव खबर रही है जिसको आप चाहें तो ब्रीफली भी पर सकते हैं कि अडान अडानी टोटल गैस के ओडिटर से जो है इन्होंने रिजाइन दे दिया है जिसके बाद गिराबर दिखी है इस समय अगर इसके टेकनिकल ट्रेंड को देखेंगे तो यहां पहला सपोर्ट दूसरा सपोर्ट तिसरा सपोर्ट यहां से यह सपोर्ट लेते दिख रहा है लेक 680 तक के levels को touch कर सकता है इस समय मुझे लगता है कि 1000 के minimum level को breakout करने दे तभी long करेंगे यहां again देखेंगे इस परकार के जब भी एक trendline बनते है ना इस परकार से stock बने इसका मतलब कि इसमें एक बड़ी गिराबट भी दिख सकती है ऐसे stock से बचना चाहिए lower level 800 एक major support है जिसको easily के touch कर सकता है इसके बाद अगर इस level को breakout करें तभी long करेंगे already invested है तो position बनाए रखे fresh buying करने से बचेंगे अडानी transmission में देखें किस परकार से same structure यहां से देखेंगे तो 3 time जो है rejection already मिल चुका है support near around 900 का है और यहां तक के levels को भी touch करेगा जब तक इस trendline को breakout नहीं करें अगर यह जो उपर के trendline दीख रहे है इस trendline को breakout करता है तो छोटा सा target 1120 तक के level दिखेंगे लेकिन important है इस level को breakout क भी करता है overall view BRS है और 900 तक के levels को भी touch कर सकता है